हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। आप सब कैसे हो? I hope आप सब ठीक होंगे। आज करने वाले हैं कुर्ती का रीयूज़ और सबसे पहले नीचे का बॉटम पार्ट कट करेंगे। इस तरीके से हमने बॉटम पार्ट को कट कर लिया है। देखिए नीचे और आगे का दोनों पार्ट है, उसी के नाप से फॉर्म और नॉन वन कट कर लिए। और अब हम कर लेंगे क्विल्ट ट्वेंटी बाय फिफ्टीन इंच का ये दोनों पार्ट का नाप है। और फिर इसे ऐसे फोल्ड कर लीजिए और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 2.5 इंचेस पे मार्क कर लीजिए और ऊपर कर लीजिए 2 इंचेस पे मार्क। फिर यहाँ पे 6 इंचेस पे हम मार्क करेंगे ऐसे और ऊपर कर लेंगे 4.5 इंचेस से, 4 या 4.5। फिर यहाँ पे दोनों मार्क को मिलाइए और फिर यहाँ से लगा दीजिए कट, ऐसे कट लगा लीजिए यहाँ तक। हमने जहाँ पे 4 इंचेस पे मार्क किया था और यहाँ पे लाइन जो सी स्ट्रेट की थी वहाँ से कट ले, तो इसका शेप कुछ ऐसा आ जाएगा। तो हमने ऐसे दो पार्ट बना लिए हैं, देख सकते हैं दोनों रेडी हैं। अब हम ऊपर के पार्ट से यहाँ पे देखिए 5 इंचेस पे मार्क कर लेंगे। 5 इंचेस पे मार्क करके यहाँ पे इसे कट लगा लेंगे। यहाँ से भी हम कट लगाएंगे और यहाँ से, तो ये दो पार्ट में डिवाइड हो जाएगा। और देखिए चौड़ाई मैंने बता दी थी और 16 इंचेस इसकी लंबाई है। और इसके अंदर हमने फोम डाला और फिर फोल्ड कर लिया। फोल्ड करके इसे हैंडल रेडी कर लिया। इसे ना आपको यहाँ पे अटैच करने हैं, ऐसे दोनों को जोड़ के पहले ऐसे जोड़ लीजिए दोनों हैंडल को, और फिर इसे यहाँ पे ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे ऊपर की ओर आपको अटैच करना है। देखिए जहाँ पे हमने 4 इंचेस पे मार्क किया था वहाँ पे ऊपर, और अब हम यहाँ पे ऐसे फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे दोनों साइड। तो यहाँ पे देखिए इसे फोल्ड करें और यहाँ पे ये नीचे का जो पार्ट है वहाँ पे कॉर्नर पे आपको इसे अटैच करना है, देख लीजिए। और फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से कर लीजिए, रेड बटन को दबा दीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाना ताकि नए नए वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। अब देखिए ये नॉन वन का पार्ट मैंने लिया था, इसे ऐसे फोल्ड करके स्टिच कर लिया। अब हम नॉचेस लगा देंगे। नॉचेस लगाने के बाद यहाँ पे एक प्लेट लीजिए और यहाँ पे भी ऐसे स्टिच करें, देखें। और यहाँ पे एक प्लेट लीजिए, फिर ये जो नॉचेस लगाया था वहाँ पे ऐसे स्टिच सेंटर में कर लीजिए, फिर एक प्लेट लीजिए और यहाँ तक स्टिच कर लें। अब हम ना जिप अटैच करेंगे ऊपर की साइड यहाँ पे ऐसे, फिर प्रेस स्टिच कर लीजिए। प्रेस स्टिच करने के बाद दूसरा पार्ट जो है वो रखिए, इसके ऊपर उल्टा रखिएगा और ऐसे स्टिच करते जाइएगा, धीरे धीरे से आपको स्टिच करना है।
अगर आगे पीछे है तो आप कट कर सकते हैं, फिर प्रेस्टीज कर लीजिएगा। प्रेस्टीज करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे इसके अंदर रनर डाल दीजिए। ये बहुत ही सिंपल आसानी से बन जाएगा। और अब हम यहाँ पे फोल्ड करके नीचे का पार्ट दोनों जोड़ लेंगे। देखिए यहाँ पे ऐसे। अब ये जो बॉर्डर है साइड में जो हमने रखे हैं उसे भी आप स्टिच कर लें। नीचे का पार्ट जो है वो बड़ा है, उसे थोड़ी सी हल्की सी नीचे प्लेट लेके जोड़ना है। देखिए ऐसे हल्की सी प्लेट लीजिए और, और जोड़ लीजिए। यहाँ से स्टिच करना स्टार्ट करें। देखिए ऐसे आपको स्टिच करना स्टार्ट करना है और इसे जोड़ लेना। ऐसे सारे कॉर्नर आपको जोड़ लेना है अच्छे से फिनिशिंग दे के। देखिए ऐसे इसे जोड़ लेना है सारे को। टोटल फोर है जिसे हमें जोड़ना है। तो ये सबसे आसान तरीका है, झटपट से बन जाता है। और अब हम यहाँ पे फिनिशिंग अच्छी आए इसीलिए यहाँ पे कर लेंगे कवर सिलाई। ऐसे आपको कवर सिलाई कर लेनी है जिसी से फिनिशिंग बहुत ही अच्छी आती है, रेसे नहीं निकलती हैं। तो ये देखिए ये हमारा बहुत ही प्यारा सा बैकपैक रेडी हो गया है। देखिए नीचे बॉटम पार्ट और बिल्कुल आसानी से। तो कैसा लगा ज़रूर से बताएं, मुझे लगता है आपको बहुत ही अच्छा लगा हो। तो मिलते हैं ऐसे आइडिया के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, जय भारत, वंदे मातरम।